हमसे न तू खाने की ना पीने की बात कर, मर्दों की तरह दुनिया में जीने की बात कर। इसका नाम जिंदगी है। जिस मातृभूमि की अरे तू गोद में पला, जिसकी पवित्र धूल में घुटनों के बल चला, उसके फटे आंचल को तू सीने की बात कर, मर्दों की तरह दुनिया में जीने की बात कर। मैं मैं सत्तर साल की हूँ, सेवेंटी, तब मैं बीस साल की थी और भीख मांगती थी। इतनी सी बच्ची थी मेरे पास और गाना बोलती थी। गाना बोलने के लिए, गाना बोला तो खाना मिलता था कि मंजिल बहुत दूर है, जाना वहाँ जरूर है, रास्ता मुश्किल है, मरना मंजूर है, मरो मगर औरों के लिए भी मरो ना, खुद के लिए तो सब मरते हैं। मेरे जनाजे के पीछे सारा जहां निकला, कोई बात नहीं, जनाजा यानी प्रेत यात्रा। मेरे जनाजे के पीछे सारा जहां निकला, मगर वो नहीं निकले जिनके लिए जनाजा निकला। जिसके लिए मरे वो तो निकलता भी नहीं, मैं काय को मरना। इसलिए मैंने तय किया कि चलो मैं औरों के लिए जीऊंगी और मैं भिखारी की माँ हो गई, मैं अनाथों की माँ हो गई। एक बात है बेटा, बुरी जब अपने आप पर बुरी यानी टाइम आता है, बुरा टाइम आता है, तब अपन दूसरों के लिए सोचते हैं ना तो थोड़ा गम हल्का हो जाता है। मरना चाहती हूँ मैं, मर, तीन बार मरने का प्रयोग किया मगर अनसक्सेस आत्महत्या। मेरे को मरना है, मरना है। और किसी कहीं से आवाज आई मेरे को, गलती कर रही सिंधु ताई, मेरा नाम कैसे मालूम, मैं दचक गई। गलती कर रही सिंधु ताई, मरना चाहते, कफन को जेब नहीं होती, कफन को जेब नहीं होती और मौत कभी रिश्वत नहीं लेती। जब मरना हो तब मरना, मगर अभी मरने वाले के लिए जीना सीख। और मैंने मरना कैंसिल किया बेटा, मैं मरी नहीं रही बेटा। जो और जीने दो। मैंने तो जिसका कोई भी नहीं, पल्लू में बच्चों को उठाया, उसको खिलाया पिलाया, अपना पल्लू उसके आंख पर रखा रे बेटा, और वो मरा नहीं। इसलिए मैं हजारों बच्चे की माँ हो गई। अकेली थी, अभी तो पूरा कारवां बन गया रे मेरा। हाँ। एक बात समझ में लो बेटा, सोचो कि मंजिल बहुत दूर है, कोई बात नहीं, फिर भी तय करना तो है जिंदगी का। जब उसी ने मेरे कब्र पर आके मुस्कुरा दिया, कोई बात नहीं। जब उसी ने मेरे कब्र पर आके मुस्कुरा दिया, बिजली चमक के गिर पड़ी, सारा कफन जला दिया। कफन को जलने दो, खुद मत जलो बेटा, औरों के लिए दिल से जलना सीखो। ये तो बता रही है आज की दुनिया। जियो और जीने दो, आगे बढ़ो मगर पीछे भी मुड़ो रे बेटा। मैंने कुछ नहीं किया, मेरे को भूख लगी, मैं भूख के भूख के पास गई, भिखारी चिल्लाते थे खाने के लिए, मैं खाना मांगती थी और भिखारी को खिलाते थे, मेरी भूख अपने आप जाती थी रे।
14 नवंबर 1947 को महाराष्ट्र के वर्धा जिले में पिंपरी मेघे गांव में पैदा हुई एक लड़की, जिसे लड़की होने के कारण जीवन भर संघर्ष किया, आज 273 राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय पुरस्कारों से सम्मानित है। दुनिया भर में माई के नाम से जाने जाने वाली ये प्रेरणादायक कहानी है सिंधु ताई सपकाळ की। माई का जन्म एक छोटे और गरीब परिवार में हुआ था। उनके पिता अभिमान साठे एक चरवाहे थे और लड़की पैदा होने के कारण उन्हें परिवार में कभी प्यार नहीं मिला। बचपन में उन्हें चिंदी, जिसका अर्थ होता है फटा हुआ कपड़ा, के नाम से बुलाया जाता था। केवल उनके पिता ही थे जो उनका पक्ष लेते थे और उन्होंने पूरे परिवार के खिलाफ जाकर माई का स्कूल में दाखिला करवाया था। लेकिन वो केवल चौथी कक्षा तक ही पढ़ पाई और 10 साल की छोटी सी उम्र में उनका विवाह उनसे 30 वर्ष के बड़े उम्र के आदमी श्री हरि सपकाळ से करवा दिया गया। शादी के बाद भी उन्होंने कोई सुख नहीं देखा और 20 साल की उम्र तक वो 3 बच्चों की मां बन चुकी थी। उस जमाने में भी माई ने अत्याचार और नाइंसाफी के खिलाफ आवाज उठाई थी। मजदूरी का वेतन ना मिलने पर उन्होंने अपने गांव के मुखिया की शिकायत जिला अधिकारी से की थी। इस अपमान का बदला लेने के लिए मुखिया ने उनके पति से कहकर माई को घर से निकलवा दिया। जब माई को घर से निकलवाया गया तो वो 9 महीने की गर्भवती थी। उसी रात उन्होंने एक तबेले में एक बेटी को जन्म दिया। अपने नवजात शिशु को लेकर माई अपनी मां के घर गई, लेकिन उनकी मां ने उन्हें घर में रखने से इनकार कर दिया। तब तक उनके पिता का देहांत हो चुका था। शायद अगर वो जिंदा होते तो माई को भटकना नहीं पड़ता। कई दिनों तक वो इधर उधर भटकती रहीं। काफी समय तक वो दिन में रेलवे स्टेशन पर भीख मांगकर गुजारा भी करती और रात में सुरक्षित रहने के लिए शमशान घाट पे रात गुजारती और वहां पर पड़े फटे पुराने कपड़ों से ही अपना और अपनी बेटी का तन ढकती। रेलवे स्टेशन पर समय बिताते वक्त उन्होंने देखा कि वहां और भी बहुत सारे अनाथ बच्चे हैं।
अपने संघर्ष काल में उन्होंने ये महसूस किया कि इन अनाथों की तरह दुनिया भर में और भी बहुत से अनाथ ऐसे ही भीख मांगते होंगे। तब उन्होंने ये प्रण लिया कि जो भी अनाथ बच्चा उनके पास आएगा वो उसे अपना लेंगी और उन्हें मां का प्यार देंगी। माई ने रेलवे स्टेशन के सब अनाथ बच्चों को भी अपने साथ ले लिया और अपनी बेटी की तरह उनका भी लालन पालन करने लगी। भीख मांगकर जो भी मिलता वो उन सब बच्चों में बांट देती। अपनी बेटी ममता के प्रति उनका प्रेम ज्यादा ना हो जाए और वे दूसरे बच्चों में भेदभाव ना करने लगें, इसलिए उन्होंने अपनी खुद की बेटी को श्री दगड़ू सेठ हलवाई पुणे महाराष्ट्र ट्रस्ट में गोद दिया ताकि वे सारे अनाथ बच्चों की मां बन सकें। कुछ समय बाद माई की पहचान पास में रहने वाले आदिवासियों से हो गई और वो अपने सब बच्चों को लेकर उनके साथ रहने लगी। अब माई और उनके बच्चों के पास रहने को झोपड़ी भी थी और इधर उधर से जो भी मिलता वो मिल बांट कर खा लेती। आज माई के पांच से अधिक संस्थान हैं जहां वो अनाथ बच्चों को आसरा देती हैं, उनका पालन पोषण करती हैं, उन्हें स्कूल भेजती हैं और उनकी शादी भी करवाती हैं। माई के चौदह सौ से अधिक बच्चे हैं और उनमें से कई पढ़ लिख कर डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, आईएएस और आरएएस ऑफिसर्स बन चुके हैं और कई बच्चे तो अब अपना खुद का अनाथ आश्रम भी चलाते हैं। उनकी खुद की बेटी अब एक वकील बन चुकी है और अपना एक अनाथाश्रम भी चलाती है। माई ने अब तक दो सौ सात से ज्यादा लड़कियों की शादी करवाई है और छत्तीस से ज्यादा बहुएं भी हैं। और उन्होंने रेलवे स्टेशन से जो पहला बच्चा गोद लिया था वो आज उनके पांच संस्थानों की देखरेख करता है। यहां तक कि अस्सी वर्ष की उम्र में जब उनके पति माई के पास लौट कर आए तो उन्होंने उन्हें भी गोद ले लिया और बड़े फख्र के साथ वो अपने पति को अपना सबसे बड़ा बेटा बताती हैं। माई कहती हैं कि वो केवल एक मां है और बस एक मां ही बन सकती हैं। उनके पति ने चाहे माई के साथ जो भी कुछ किया हो वो सब कुछ भूलकर उन्हें भी गोद लेकर अपना बेटा बना लिया। ये सब करने का माई का कोई निजी स्वार्थ नहीं था और ना ही वो ये मानती थी कि उन्होंने कोई समाज सेवा की। वो बस इतना कहती हैं कि इन सब बच्चों को मां की जरूरत थी और मैं इनकी मां बन गई। इसमें मैंने किसी का कुछ भला नहीं किया या कोई समाज सेवा नहीं की। उनके अनुसार समाज सेवा बोलकर नहीं की जाती, इसके लिए विशेष प्रयत्न भी करने की जरूरत नहीं। अनजाने में आपके द्वारा की गई सेवा ही समाज सेवा है।
ये करते हुए मन में ये भाव नहीं आना चाहिए कि आप समाज सेवा कर रहे हैं। मन में ठहराकर समाज सेवा नहीं होती। सिंधु ताई को कुल 273 राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुए हैं, जिनमें अहिल्याबाई होलकर पुरस्कार भी शामिल है, जो महाराष्ट्र राज्य द्वारा स्त्रियों और बच्चों के लिए काम करने वाले समाजकर्ताओं को मिलता है। पुरस्कार से मिले इन सारे पैसों का उपयोग वे अनाथाश्रम के लिए करती हैं। उनके अनाथाश्रम पुणे, वर्धा, सासवाड़, महाराष्ट्र में स्थित हैं। साल 2010 में सिंधु ताई के जीवन पर आधारित मराठी फिल्म बनाई गई, मी sindhutai sapkal, जो चौवनवें लंदन फिल्म महोत्सव के लिए चुनी गई थी। माई कहती है कि जिनका कोई नहीं है उनके लिए मैं हूं। sindhutai sapkal केवल एक नाम नहीं है, वो अपने आप में एक वीरांगना की अमर कथा है। शत शत नमन ऐसी जननी को। दोस्तों, ये कोई एंटरटेनमेंट या न्यूज चैनल नहीं है। हम बहुत मेहनत से आपके लिए ऐसे प्रेरणादायक वीडियोस लेकर आते हैं, तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और बेल आइकन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Winner Shashi परिवार से जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।